नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी आशा करती हों कि बहुत अच्छे होंगे? मीरा भाई के बारे में तुम्हें आपको पिछली एपिसोड में बता चुकी हूँ सोचे आज आपको आधुनिक मीरा के बारे में भी बता दूँ आधुनिक हिंदी की सबसे शशक्त कवित्रों में से एक होने के कारण इन्हें आधुनिक मीरा की नाम से भी जाना जाता है कविन निराला ने तो उन्हें हिंदी के विशाल मंदिर की सरस्वत्ती भी कहा है मैं बात करें हूँ महादेवी वर्मा की महादेवी का जन्म फरूखाबाद उत्तप्रदेश में 26 मार्च 1907 को हुआ था उनके परिबार में लबग 200 वर्षों के बाद 7 पीडियों के उपरांत पहली बार पुत्री का जन्म हुआ था इसलिए इन्हें घर की देवी महादेवी मानते वे इनका नाम महादेवी रखा गया महादेवी जी के सिक्षा इंदौर में मिशन स्कूल में प्रारंब हुई साथी संस्क्रेट अंग्रेजी संगीत तथ चित्रकला की सिक्षा अध्याप को द्वारा घर पर ही दी जाती रही बीच में विवाह जैसी बाधा आजाने की कारण कुछ देने सिक्षा इस्थकित रही विवाह के बाद 1919 में क्रास्तवेट कॉलेज इलाहबाद में प्रवेश लिया और कॉलेज के छात्रवास में रहने लगी 1921 में महादेवी जी ने आठवी कक्षा में प्रांत भर में प्रथा मिस्थान प्रात किया था यही पर उन्होंने अपने कावे जीवन के शुरुवात की थी विसात वर्ष की अवस्था से ही कविता लिखने लगी थी और 1925 तक जब उन्होंने मैट्रिक की परिक्षा उतेर्न की वे एक सफल कवितरी के रूप में प्रसित हो चुकी थी वे वे ने पत्रपत्रिकाव में आपकी कविताओं का प्रकाशन होने लगा कॉलेज में सुभद्रा कुमारी चोहान के साथ उनकी घनिस्ट मित्रता थी सुबद्रा कुमारी चोहान महादेवी का हाथ पकड़ कर सक्खियों की बीच ले जाती और कहती सुनो ये कविता भी लिखती है 1932 में जब उन्होंने इलाहाबाद विशु उद्याले में संस्कृत में में पास किया तब तक उनकी दो कविता संग्रे निहार और रश्मी प्रकाशित हो चुके थे महादेवी वर्मा को विवाहित जीवन से विरक्ती थी कारण कुछ भी राहो पती श्री स्वरुप नाराण वर्मा से कोई वैमनेस से नहीं था सामानी इस्त्री पुरुष के रूपे उनके संबने मधुरी रहे दोनों में कभी-कभी पत्राचार भी होता था कभी-कभी श्री वर्मा उनसे इलाहाबाद में मिलने भी जाते थे श्री वर्मा ने महादेवी जी के कहने पर भी दूसरा विवाह नहीं किया महादेवी जी का जीवन तो एक सन्यासनी का जीवन था उन्होंने जीवन भर श्वेत वस्त्र ही पहने तख्त पर सोई और कभी शीशा नहीं देखा सन 1906 में पती की मृत्य के बाद वे इस्थाई रुप से इलाहबाद में रहने लगी वो भारती इसो तंदरता संग्राम का भी हिसा रही 1936 में नैनी ताल में 25 कीलो मीटर दूर उमागर नाम के एक गाउं में महादेवी वर्मा ने एक बंगला बनवाया था जिसका नाम उन्होंने मीरा मंदिर रखा था जितने दिन भी वो वहाँ रही उस छोटे से गाउं की सिक्षा और विकास के लिए काम करती रही कविता ही काम करती रही विशेश रूप से मैहिलाओं की सिक्षा और उनकी आर्थिक निर्भरता के लिए उन्होंने बहुत काम किया आज कल इस बंगले को महानेवी साहित संग्रहाले के नाम से जाना चाता है कभी फुरसत हो तो जाके देख किया येगा श्रंकला की कणिया में इस्त्रियों की मुक्ति और विकास के लिए उन्होंने जिस साहसव द्रड़ता के साथ आवाज उठाई और जिस प्रकार सामाजिक रुडियों की निंदा की उससे उन्हें महिला मुक्तिवादी भी कहा गया महिलाओं और सिक्षा के विकास के कारियों और जनसेवा की कारण उन्हें समा सुधारग भी कहा गया उनके संपूर्ण गद्य साहित में पीडा या वेदना के कही दर्शन नहीं होते बलकि अदब्य रशनात्म के रोश सहस समाज में बदलाओ की अदब्य आकांशा विकास के प्रति सहज लगाओ परिलिक्षित होता है उन्होंने अपने जीवन का अधिकांश समय उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद लगर में ही बिताया 11 सितंबर 1987 को इलाहाबाद में रात 9 बच कर 30 मिनट पर ये आधिनिक मीरा भी इस अंसार को त्याक कर चली गई कैसा लगा आपको हमारी आधिनिक मीरा महादेवी से मिलकर आशा करते हूं कि आपके अंदर भी समाज में कुछ करने की इक्ष़ जागरित हुई होगी तो इंतजार के इस बात का है उठिए और कुछ कीजिए अपने समाज के लिए महादेवी जी की तरह आप भी कोई कदम उठाइए जरूरी नहीं कि आपको बहुत बड़ा कदम उठाइए आप एक छोटे कदम से भी शुरुबार कर सकते हैं महादेवी जी से प्रिणा लेकर अब मुझे यहनी प्रिती शुकला को इजाज़त दीजिए और अब्दुलकवी के पास सीधे चलते हैं और देखते हैं कि वह आज हमें किसे उभरते वे सितारे से मिला रहे हैं तता के लिए मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार शुक्र इंसान को समाच सेवा करनी चाहिए समाच सेवा का मतलब रास्ते का पड़ा हुआ पत्थर उठाकर साइड में रखना भी समाच सेवा है एक पाउधे को लगाना भी समाच सेवा है आज मैं जिन कवी से आपकी मुलाकात करवाता हूँ दरसल उनका नम कमलेश धुरंदर है और वो इस वक्त किसी कवी सम्मेलन में जानने की तैयारी में है लेकिन क्यूंकि मेरे बड़े आग्रेह पे उन्होंने अपनी एक दो रचनाएं हमारे चैनल के लिए सुनाई है तो मैं आपकी मुलागात करवाता हूँ हाश वेंग के कलाकार हाश वेंग के कवी कमलेश धुरंदर से एक रतना प्रतुत कर रहा हूं लेकिन कभी कभी दिक्कत होती है कि साहियोजक विचार मेंड़ करके पैसा एकठा करता है अच्छा मेंच बनाता है उसके बाद जब दर्सक नहीं आते हैं तब बड़ी पीड़ा होती है यह संदर में वतना प्रतुत कर रहा हूं कि इस साल साहियोजक का आजीव अपनी निम हैं अपने साथ कमसे कम दात्रताओं का वशल आईये यह सोता नामिले तो करपा करके आप ही मत आईये यह सोता न मिलें तो करपा करके आप ही मत आईए तो कि हमारे शहर के लोग नातिवी नर्थकी को देख सकते हैं उस पर नोटों की गड़िया फेख सकते हैं लेकिन कभी सम्मेलन में नहीं आने वाले हैं कभी सम्मेलन के आईजनों को कहते हैं यह रिक्सा वालों के नहीं पढ़े लिखे लोगों के हाल हैं यह रिक्सा वालों के नहीं पढ़े लिखे लोगों के हाल हैं यह रिक्सा वालों के नहीं पढ़े लिखे लोगों के हाल हैं हमने अपने परोसी से कहा हमने अपने परोसी से पुराणी दुष्मणी निकाल लेगे तो आपको पटाद रूपे घंटे मिलेगे जद चलने का मन बनाओ भाई साहब बड़े मुश्किल से दत रोता मिले हम उन्हें लेकर कांगपूर चले जहां जहां स्टेशन आया चाय पिलवाई समोसा खिलवाया फिर हमने उन्हें समझाया जब हमारा नमबर आएगा तभी आप लोग तानियां बजाएंगे सबसे उपर हमी को उठाएंगे इतना सुनकर एक सुनता बोला दुवंधर जी आप चिंता न करे भगवान चाहेंगे आप जल्द से जल्द उपर उठाएंगे जब हमारा नमबर आया तो संचालक के इसारा करने पर हमारे दसोस रताओर ने अपना अपना हाथ उपर उठाया हमें खूब वावाही मिली लेकिन प्राता काल अजायव हो गया बिना प्रेमेंट दिये हमारा संयोज़े की गाइब हो गया हमारा संयोज़े की गाइब हो गया हमारा संयोज़े की गाइब हो गया जो अपनी प्रतिभा को निखारने में लगे हुए हैं तो सोतन कला के फंकार में अगले हफते आपकी मुलाकात होगी एक खुबसूरत सी गैक से और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें